क्या आपके चेहरे के रोम छिद्र इस प्रकार से विजिबल होने लगे हैं? देखिए, ना तो ये कोई बीमारी है और ना ही कोई डिफेक्ट है, लेकिन अगर आप अपने रोम छिद्रों को साफ नहीं करते हैं, इनमें बार बार ब्लैकहेड्स होने देते हैं और ये चौड़े होने लगे हैं, तो believe me in the long run आपकी स्किन बहुत अनहेल्दी डिपेक्ट हो सकती है। तो क्या करना चाहिए? आपको इन्हें क्लीन रखना चाहिए, इनका ख्याल रखना चाहिए। उम्र के साथ साथ वक्त रहते आपको इन्हें मिनिमाइज कर लेना चाहिए। वो कैसे कर सकते हैं? अपने घर के कंफर्ट में बहुत आसानी से आप ये काम कर सकते हैं। अगर आप इस पूरी वीडियो को ध्यान से देखते हैं, समझते हैं और एग्जीक्यूट भी करते हैं तो you are going to have amazing results. Let's check out what needs to be done और कैसे करना है और कितना करना है। Hello to all the wonderful people present over here, welcome back to the channel. आशा करती हूँ मेरा परिवार बहुत खुश है, अपना ख्याल रख रहा है और काफ़ी पॉजिटिव है। अगर आपका इस चैनल पर पहली बार आना हो रहा है तो मेरा नाम है प्रेरणा, इस चैनल का नाम है Preity prerna. मैं यहाँ पर अपने परिवार से मिलने के लिए हफ्ते में तीन दिन लेकर बेहतरीन डीआईवाई remedies आती हूँ, जिन्हें यूज़ करके मेरा परिवार काफ़ी खुश है। अगर आप भी मेरे परिवार का हिस्सा बनना चाहते हैं तो बहुत ही आसान है और बिल्कुल मुफ्त है। नीचे जो लाल रंग का बटन है सब्सक्राइब जिस पर लिखा है, आप उसे क्लिक कर दीजिए। बगल में एक बेल आइकन है, आप उसे भी क्लिक कर दीजिए ताकि फ्यूचर में आने वाली जितनी भी वीडियोस हैं उनका नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल जाए। मेरा पूरा परिवार बिल्कुल टाइम पर यहाँ आ जाता है, यकीन ना हो तो नीचे देख सकते हैं। And they all are enjoying all the things that I am sharing over here. तो आप भी हमारा हिस्सा डेफिनेटली बनिए। A very warm welcome to Preity Prerna. आज की वीडियो में मैं आप सभी के साथ शेयर करने के लिए आई हूँ एक बहुत ही आसान फोर स्टेप प्रोसेस। फोर स्टेप्स हैं पर बहुत सिंपल हैं and you are going to enjoy them for sure. And also ये आपके स्किन को इतना सॉफ्ट, सपल और हेल्दी कर देगा कि आप लोग बोलेंगे कि भाई वाह। टेक दिस चैलेंज. ये पांच दिन का चैलेंज है। पांच दिनों में आपको अपनी स्किन का टेक्सचर, आपके स्किन की क्वालिटी में अपलिफ्टमेंट दिखना निश्चित है। I guarantee you that, provided आप इसको एग्जैक्टली ऐसे ही फॉलो करें जैसा कि मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ और बिना किसी प्रकार के टेस्टिंग के। जी हाँ, ये चैलेंज ज़रूर है, लेकिन अगर आप natural remedies पर विश्वास नहीं करेंगे तो ये अपना मैजिक आपको नहीं दिखाएंगे। As simple as that. You have to put your faith, आपको अपना विश्वास इसमें रखना पड़ेगा और उसके बाद देखिए चेहरे पर वो नूर ना आए तो आके लिख दीजिएगा कि भाई कुछ नहीं हुआ। इस Remedy की शुरुआत के लिए सबसे पहला स्टेप है आपको अपने चेहरे को क्लीन करना है। देखिए, अगर आप मेकअप का इस्तेमाल करते हैं तो I would insist कि आप फेस वॉश भी करिए और मिसेलर वाटर का भी इस्तेमाल कीजिए, क्योंकि micellar water is actually charged particles जो आपके मेकअप को पिघला के बिल्कुल हटा देते हैं and it's an amazing way. Otherwise आप टू स्टेप प्रोसेस कर सकते हैं, पहले ऑयलिंग करके और फिर फेस वॉश कर सकते हैं। That way is also काफ़ी ज़्यादा डर्ट बाहर आ जाता है। मेरा चेहरा एब्सोल्युटली क्लीन था, इसीलिए मैंने नॉर्मल सेटाफिल का जो फेस वॉश होता है उसको कॉटन पैड में लेके उससे वाइप ऑफ कर लिया and that was sufficient for me. आप अकॉर्डिंग टू आपकी स्किन कोई भी मेथड इस्तेमाल कर सकते हैं।
जब आपका चेहरा अच्छे से क्लीन हो जाए, इसके बाद आता है स्टेप नंबर टू, जहां पर आपको एक मास्क का एप्लीकेशन अपने चेहरे के लिए करना है। इस मास्क के प्रिपरेशन के लिए आपको चाहिए एग वाइट। हम तो अंडे का इस्तेमाल नहीं करते। देखिए, अगर आप एग इस्तेमाल नहीं करते हैं तो आप बनाना का इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी कि केला, ना ज़्यादा पका ना ज़्यादा कच्चा, बिल्कुल मीडियम जो खाने के लिए परफेक्ट होता है। जस्ट थोड़ा सा केला आपको लेना है, उसे मैश कर लीजिए और इसमें आपको मिक्स करना है सैंडलवुड पाउडर। अगर एगिटेरियन है, नॉन वेजिटेरियन है तो आप एग वाइट ले सकते हैं। अगर आप वेजिटेरियन हैं तो आप केला ले सकते हैं। दोनों का एप्लीकेशन आपके चेहरे पर जो इम्पैक्ट देता है वो ऑलमोस्ट सेम होता है। जो लोग कर चुके हैं वो समझ जाएंगे मैं क्या कहना चाहती हूँ। एग वाइट लेने के बाद आप इसमें हाफ, अ, स्पून के बराबर, जो आपका टेबल स्पून होता है, उससे आधा चम्मच आप सैंडलवुड पाउडर इसमें ले सकते हैं। अगर आप केले का इस्तेमाल कर रहे हैं तो आप केले में भी आधा चम्मच ही सैंडलवुड पाउडर लेंगे और उसको अच्छे से मैश कर लेंगे। इफ़ रिक्वायर्ड, अगर नहीं बन रहा है वो पेस्ट जैसा, तो आप थोड़ा सा उसमें दूध डाल सकते हैं। अच्छे से मैश कीजिए और आपका फेस पैक रेडी है। एग वाइट में भी आपको चंदन पाउडर डाल के उसे अच्छे से मैश करना है। देखिए, इससे दो काम होंगे। एग में जो स्मेल होती है वो चंदन पाउडर से बहुत ज़्यादा हद तक मिनिमाइज हो जाएगी और आप इसका एप्लीकेशन अपने चेहरे पर बिना किसी प्रॉब्लम और, अ, स्मेल के कर पाएंगे। ऑल्सो चंदन का जो यहाँ पर इस्तेमाल हो रहा है, आप सभी जानते हैं कि चंदन एक कूलिंग सेंसेशन आपकी स्किन को देता है और आपकी स्किन इतना रिफ्रेशेंट और इतना हेल्दी फील करती है कि अगर आपने कभी चंदन पाउडर अपने चेहरे पर अकेले नहीं लगाया है, believe me you are missing on something. लेकर आइए चंदन पाउडर और अपने चेहरे पर लगाइए। देखिए, मैं जो चंदन पाउडर यहाँ पर इस्तेमाल कर रही हूँ, बहुत सारे वीडियोस में आप लिखते हैं ये कौन सा है। मैंने कोशिश करी है इसे ऑनलाइन सर्च करने की, पर मैं ऑनलाइन इसे नहीं ढूंढ पाती हूँ। ये लोकल ग्रोसरीज में आसानी से मिल जाता है, आप इसको चेकआउट कर सकते हैं। इनफैक्ट बहुत सारे ऐसे खूबसूरत ब्रांड्स होते हैं जो कि, अम, ऑनलाइन लिस्टेड नहीं है, लेकिन ये बहुत अमेजिंग होते हैं। आप अपने नियर बाय ग्रोसरी में जाके लोकल, अ, मर्चेंडाइज जो आपके पास अवेलेबल होती है, कई बार उनको भी चेक करना चाहिए। जी हाँ, हर चीज़ ऑनलाइन नहीं मिलती है, कई बार आसपास ही बहुत खूबसूरत चीज़ें होती हैं, आप उनको चेकआउट कर सकते हैं। तो जिस सैंडलवुड पाउडर के लिए आप कंफर्टेबल हैं वो आप यहाँ पर लेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे और आपका फेस पैक बनकर रेडी हो चुका है। स्टेप नंबर टू के लिए आप इसी मास्क को अपने चेहरे पर लगाएंगे और रहने देंगे। ये अंडा है, एग वाइट है, बहुत आसानी से सूख जाता है। केला अगर आप लगा रहे हैं तो वो भी साथ-साथ ही सूख जाता है, कोई ज़्यादा देर नहीं लगती है। और इसको रहने दीजिए, सूखने दीजिए। जैसे ही ये हल्का लाइक थ्री फोर्थ सूख जाए, आप फिर से इसके ऊपर से नया एप्लीकेशन कर लीजिए। ऐसा आपको तीन से चार बार करना है और आपको महसूस होगा कि ये कैसे स्टिफ हो गया आपके चेहरे पर। आपके चेहरे को इसने एकदम टाइटन कर दिया है। जी हाँ, यू विल फील दैट। अंडा लगाएंगे या केला, दोनों ही वे में आपको ऐसा ही फील होगा और बहुत ज़्यादा स्टिफनेस आपको अपने चेहरे पर महसूस होगी। अगर आप ध्यान देंगे, आई वुड सजेस्ट कि आप लेट जाइए।
क्योंकि जब आपके चेहरे को स्टिफ करता है तो जो डायरेक्शन में आपका फेस होगा उस डायरेक्शन में आपकी स्किन स्टिफ हो जाएगी और काफ़ी अच्छा आपको you know grace दिखेगा चेहरे पे। अगर लेट सकते हैं तो बहुत बढ़िया, अदरवाइज आराम से बैठ जाइए, ज़्यादा बोलना नहीं है इसमें, क्योंकि ये स्टिफ हो जाता है तो क्रैक्स आ सकते हैं आपके मास्क में। आप इसको ऐसे ही रहने देंगे और जब ये सूख जाए तो ये बहुत ज़्यादा इचिंग करने लगता है जैसे ही सूख जाता है, क्योंकि खुजली होती है ना, काफ़ी टाइट होता है ये। तो आप इसको अच्छे से अपने चेहरे को अप्रॉक्सीमेटली टेन टू फिफ्टीन मिनट्स में ये सूख जाएगा। फिर आप अपने पूरे मास्क को हल्का सा भिगा के गीला करना है हाथों से और फिर मसाज करके वॉश इट ऑफ। जब आप वॉश करेंगे पता चल जाएगा कि भाई वाह, स्किन तो इतनी सॉफ्ट सपल हो चुकी है, कोलाजन दिखने लगेगा, मतलब आपको लगेगा कि स्किन इतनी सपल हो गई है ना, सॉफ्ट हो गई है कि कुछ तो हुआ है। इमीडिएट फेस वॉश करने के बाद आपको दिखेगा, विजिबली दिखेगा कि जो pores हैं वो मिनिमाइज हो गए हैं। लेकिन ये कोई सॉर्सरी नहीं है कि आपने किया और परमानेंट आपके pores मिनिमाइज हो गए। कुछ समय के बाद वो फिर से ओपन हो जाएंगे। इसीलिए ये फाइव डेज चैलेंज है। आपको एक दिन में रिजल्ट दिखेंगे ज़रूर, पर उसको सस्टेन करने के लिए, उसको रखने के लिए रेगुलरली स्किन को याद दिलाना है कि कैसे रहना चाहिए। तो आप जब इसको अच्छे से वॉश ऑफ कर देंगे आपकी स्किन काफ़ी सॉफ्ट सपल शाइनी हो जाएगी। इसके बाद लेकिन जिनकी स्किन ड्राई है उनको बहुत ज़्यादा ड्राइनेस महसूस होगी। So don't worry, I am going to the further steps. Step number three के लिए आप लोगों को अपने चेहरे को अच्छे से टोन करना है। अब अगर आपकी ऑयली स्किन है तो आप सिर्फ गुलाब जल का इस्तेमाल कीजिए। अगर आपकी कॉम्बिनेशन स्किन है तो जो भी स्किन टोनर आप अपने लिए इस्तेमाल कर रहे हैं आप उसका इस्तेमाल कीजिए। अगर आपकी ड्राई स्किन है तब तो आपको डेफिनेटली टोनर प्लस गुलाब जल या किसी तरह का डीआईवाई टोनर आप अपने लिए बना के रखिए और उसका एप्लीकेशन अपने चेहरे पर करिए। जब आप इस टोनर को लगाएंगे तो आपके जो pores मिनिमाइज हो रखे हैं वो एक तरीके से लॉक हो जाएंगे और जल्दी से ओपन नहीं होंगे। स्टेप नंबर फोर के लिए ये ऑप्शनल है। अगर आपकी ऑयली स्किन है, आई वुड सजेस्ट कुछ मत लगाइए। अगर आपकी कॉम्बिनेशन या ड्राई स्किन है तो it is a must for you कि आप अपने चेहरे को अच्छे से मॉइस्चराइज करिए। मैंने यहाँ पर सेटाफिल का इस्तेमाल कर रही हूँ मॉइस्चराइजर। रीज़न बीइंग क्योंकि अभी सर्दियाँ चल रही हैं, मेरी स्किन थोड़ी सी ड्राई हो जाती है ड्यूरिंग द विंटर सीजन, तो मैं मॉइस्चराइज कर रही हूँ। You don't have to take a lot of it. थोड़ा सा मॉइस्चराइज लेके, मॉइस्चराइजर लेके और पैड ड्राई कर लीजिए अपने पूरे चेहरे पर, एंड you would see कि आपका जो चेहरा है वो दिन भर के लिए pores को विजिबल नहीं होने देगा। जी हाँ, पूरा दिन आपका जो फेस है, if at all you are not doing anything extreme, धूप में जाना, फील्ड वर्क करना, अगर ऐसा कोई काम नहीं है तो दिन भर के लिए आपके pores एब्सोल्युटली लॉक हो चुके हैं। मैंने अभी ये Remedy करी है, आपने देखा मैंने दो चोटी बनाई थी, मैंने सिर्फ दो चोटी खोली हुई है अभी और मैंने बाल बांध के और मैं आपके सामने आ चुकी हूँ बात करने के लिए। मैंने कुछ नॉट इवन सनस्क्रीन भी मैंने अपने चेहरे पर नहीं लगाया है।
So I just want to tell you this thing कि ये कितनी पोटेंट Remedy है for throughout the day. लेकिन मैं आपको पहले भी बोल रही हूँ, कुछ लोगों के चेहरे पर बहुत सिवियर परेशानी होती है, अगर वो भी ऐसा ही एक्सपेक्ट करें कि इमीडिएट ऐसा ही ग्रेस आना चाहिए तो वो पॉसिबल नहीं है। आपको पाँच दिन लगातार करने पर बिफोर आफ्टर दिखने लगेगा फॉर श्योर। आप अभी अपना बिफोर क्लिक कर लीजिए, इसको पाँच दिन लगातार कीजिए, छठे दिन अपनी पिक्चर लीजिए और दोनों को कंपेयर कर लीजिए। I am pretty sure you are going to be amazed कि ये कोई मैजिक हुआ है। ये कोई मैजिक नहीं है। ये जो natural remedies होती हैं ये लिटरली इतनी पोटेंट होती है ना कि आप जो भी मार्केट बेस्ड प्रोडक्ट लेके आते हैं, I am not saying market based products are not good, मैं कभी भी ऐसा नहीं बोलती हूँ, बहुत लोगों को कंफ्यूजन रहता है ये वाला कि I always say कि, uh, natural natural remedies मैं बोलती हूँ, लेकिन अगर आप मार्केट बेस्ड प्रोडक्ट्स को ध्यान से पढ़ें तो कुछ ऐसे प्रिजर्वेटिव्स हैं जिनको हम डिकोड नहीं कर सकते कि वो क्या है। तो instead of putting our energy in understanding the preservatives, I would suggest कि natural remedies ज़्यादा पोटेंट हैं, वो लिविंग सेल्स हैं जो आप अपने चेहरे को दे रहे हैं and they are literally food. आप खाना बनाते हैं तो थोड़ा टाइम इन्वेस्ट करते हैं ना खाना बनाने में, बस ये आप स्किन के लिए खाना बना रहे हैं और जितना भी प्रिपरेशन टाइम है वो उस खाना, वो खाने को बनाने के लिए जो टाइम लगता है बस वही टाइम है, और उतना ही नरिशमेंट आप अपनी स्किन को एक्सटर्नली देते हैं तो आपकी स्किन भी आपको विजिबल रिजल्ट्स दिखाती है, खुश रहती है, कोई फ्लेकीनेस आपको नहीं होती है, कोई ड्राइनेस नहीं होती है, कोई डलनेस नहीं होती है, open pores विजिबल नहीं होते हैं, अल्टीमेटली पिंपल्स नहीं होंगे, ब्लैक हेड्स नहीं होंगे और आपकी स्किन इतनी हेल्दी रहेगी कि बिना मेकअप के आप बाहर जा सकते हैं and you can still feel so much confident. Preity Prerna का चैनल सिर्फ यही कोशिश कर रहा है कि आप सभी अपनी स्किन में कॉन्फिडेंट महसूस करें, अपने घर के किचन में मौजूद सिंपल चीज़ों को अपने चेहरे पर, अपने बालों पर लगाकर अपने आप के लिए बेहतरीन रिजल्ट्स पा सकें। जितना भी कंफ्यूजन मार्केट में इतने सारे ब्रांड्स ने कर रखा है उनसे थोड़ा सा निजात पाके एक्चुअली जिएं। जी हाँ, कब जीना शुरू करेंगे पता नहीं, अभी तक तो बस मार्केट में प्रोडक्ट से ढूंढ रहे हैं कौन सा अच्छा है कौन सा नहीं है। So please do these simple things for yourself and enjoy it to the fullest. I'm pretty sure you all are absolutely stunning and beautiful और ये सभी चीज़ें करके आप अपने लिए और भी बेहतरीन रिजल्ट्स लेकर आएंगे और खुश रहेंगे एंड शांत रहेंगे एंड पीस ऑफ माइंड के साथ ये सारी चीज़ें अपने लिए ट्राई करते हुए अपनी लाइफ को बहुत खूबसूरत बनाएंगे। मैं आप सभी से मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में with something magical for your hair, skin and health. तब तक के लिए अपना बहुत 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 सारा ख्याल रखिए, खुश रहिए और इन सभी रेमेडीज को अपने लिए ट्राई करते रहिए। बिफोर आफ्टर क्लिक करना मत भूलना। Okay, I see you all.